Dhak Dhak film की सबसे स्मार्ट और सबसे डम चीज है उसकी रिलीज डेट, क्योंकि मेकर्स को ऑलरेडी पता है कि कोई फिल्म देखने जाएगा नहीं, इसलिए उन्होंने इसे इंडिया वर्सेस पाकिस्तान वीक में रिलीज किया, जिससे फिल्म फ्लॉप होने का सारा ब्लेम वर्ल्ड कप पर चला जाएगा।
जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
ये कहानी है चार राइडर्स की, एक्चुअली चार फीमेल राइडर्स की। स्काई एक यूट्यूबर जो बाइक्स रिव्यू करती है, जिसने हाल ही में काफी पर्सनल और प्रोफेशनल ट्रॉमास फेस किए और अब अपनी लाइफ को वापस ट्रैक पे लाने के लिए उसने एक नया ट्रैक पकड़ा है। मनप्रीत कौर सेठी एक टिपिकल पंजाबी नानी माँ, जिसने रिसेंटली गिफ्ट प्राइस में एक bullet जीती है और अब उन्हें अपनी फैमिली के नजरों में नानी से रानी बनने के लिए ये ट्रिप करनी है। Uzma, a typical Muslim housewife, जिनका टैलेंट है खाना बनाना और सीक्रेट टैलेंट है गाड़ियां ठीक करना, जो अपनी बेटी और पचहत्तर हजार रुपयों के लिए as an on road mechanic इस ट्रिप का हिस्सा बनी है। और मंजरी एक सीधी साधी कन्या, जिसकी सिंगल मदर ने उसकी इतनी अच्छी देखभाल की कि कभी मंजरी ने दुनिया ही नहीं देखी। बट अब अपनी अरेंज मैरिज के पहले मंजरी को एक एन आर आई रिलेटिव की वजह से इस ट्रिप का हिस्सा बनने का मौका मिला है और अब ये चारों मिलकर दिल्ली से khardung la की ऑन road trip में अपनी सारी प्रॉब्लम्स ओवरकम करके बिना पैरों से ब्रेक लगाए सात दिन में अपनी ट्रिप कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं।
पैर से गाड़ी काय को रोकती है, ब्रेक दबाना।
एक हफ्ते पहले ही हम thank you for coming जैसी सो कॉल्ड feminist फिल्म से गुजरे थे और इसका सदमा खत्म भी नहीं हुआ था कि उतने में एक और female oriented फिल्म आ गई। बट लकीली dhak dhak सिर्फ as a film below average है और ये कोई भी नेगेटिव इन्फ्लुएंस क्रिएट नहीं करती। बट वुमेन एम्पावरमेंट के नाम पर ये लोग फेक ऑर्गेजम्स और देसी कॉन्डम फ्लेवर्स लाइक हींग, लहसुन, पान मसाला जैसी चीजें डिस्कस करेंगे, फिर ट्रोलिंग तो होगी ना।
You are right bro, you are this is bro bro.
Dhak Dhak Delhi से khardung la तक की एक सेवन डे road trip है, पर इन बाइकर से ज्यादा तो इस फिल्म की कहानी घूम रही थी। फिल्म की सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी कि इनकी प्रॉब्लम्स बहुत इजीली सॉल्व हो गई। जैसे कोई रास्ता भटक गया और उसका फोन खो गया तो स्ट्रेंजर ने अपना फोन दे दिया। स्ट्रिक्ट हस्बैंड को कन्विंस करने के लिए एक छोटा सा झूठ इनफ था। मम्मी नहीं मानती इसलिए किसी एन आर आई रिलेटिव ने सीधा ladakh इन्वाइट कर दिया। पुलिस ने गांजा पकड़ा पर जल्दी से थोड़े पैसे लेके छोड़ भी दिया। सिचुएशन की सीरियसनेस हम तक कभी पहुंच ही नहीं पाई। ऑल्सो फिल्म के एंड तक चारों स्ट्रेंजर्स बेस्टी बन चुकी थी, बट उनकी स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग कभी जस्टिफाई ही नहीं हुई। And most of the times they bonded when they were high और ड्रंक, और नशे में तो इंसान ओवर फ्रेंडली हो ही जाते हैं, राइट?
मेरी जान, मेरा मेरा नुसरत फतेह अली खान।
ये बात है।
dhak dhak की कास्ट की बात करें तो Fatima Sana Shaikh never got hold of her character. Sanjana Sanghi tried hard being the cute one, but उनकी कोशिश पूरी तरह रंग नहीं लाई। Diya Mirza portrayed a sweet mother जो हर सिचुएशन में एक मां ही लगती हैं, but Ratna Pathak Shah obviously was the best of all. We all know how good she is in her character roles, so no need to explain more. Final thoughts, film से अच्छा अगर सच में एक ट्रैवल व्लॉग ही बनाया होता तो शायद देखने में ज्यादा मजा आता।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
अरे भाई, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूले भाई।
सात करोड़।